उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। उस समय इसका नाम था संयुक्त प्रांत। छब्बीस जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश नाम रखा गया, जो कि क्षेत्रफल इसका है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। राजधानी लखनऊ, भाषा हिंदी एवं उर्दू। जी, टोटल ज़िले हैं पचहत्तर ज़िले हैं उत्तर प्रदेश में। जनसंख्या है उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हज़ार तीन सौ इकतालीस, जिसमें पुरुष हैं दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ दस और महिलाएँ हैं नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हज़ार आठ सौ इकतीस। वृद्धि दर प्रतिशत उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार एक के बीच में है बीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत। जनसंख्या घनत्व है आठ सौ अट्ठाईस। लिंगानुपात महिलाएँ प्रति हज़ार पुरुष नौ सौ तीस हैं। साक्षरता है sixty nine point seven two percentage, जिसमें पुरुष साक्षरता है seventy nine point two four percentage और महिलाएँ साक्षर हैं fifty nine point two six percentage. राज्य का पशु बारहसिंघा, राज्य का पक्षी क्रेन सारस है और राज, राज्य का वृक्ष जो है, राजकीय वृक्ष वो अशोक है और राजकीय पुष्प जो है वो पलाश का फूल है। उत्तर प्रदेश देश में सबसे अधिक जनसंख्या वाला प्रांत है। क्षेत्रफल की क्षेत्रफल की दृष्टि से यह राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश के बाद है। प्रमुख नदियाँ हैं गंगा, यमुना, रामगंगा, गोमती और घाघरा। प्रमुख फसलें धान, गेहूँ, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का, उड़द, मूंग, अरहर, चना। प्रमुख फल आम और अमरूद हैं। प्रमुख खनिज हैं चूना चूना पत्थर, dolomite, magnesite, soapstone, gypsum, glass sand, glass sand, संगमरमर, phosphorite, bauxite, non plastic, fire clay आदि। प्रमुख उद्योग यहाँ के हैं सीमेंट बनाना, वनस्पति तेल, सूती कपड़ा, सूती धागा, चूड़ी व कांच उद्योग, चीनी चीनी और जूट का उत्पादन। प्रमुख हस्तशिल्प उत्तर प्रदेश की हैं चिकन का काम, जरी का काम, लकड़ी के खिलौने व फर्नीचर, मिट्टी के खिलौने तथा पीतल का काम। प्रमुख लोकगीत है बिरहा, चैती, ढोला, कजरी, रसिया, आल्हा, भगत, भर्तृहरि। प्रमुख लोक नृत्य यहाँ के हैं कर्मा, चांचली, छपेली, छोलिया, पांडव, वादी, वादिन, लांग और भैला नृत्य। प्राकृतिक रूपरेखा के बारे में अगर जानकारी लें तो उत्तर प्रदेश भारत के सीमांत प्रदेशों में से एक है। इसकी उत्तरी सीमा हिमालय पर्वत से लगे नेपाल
आवा आवा अम्मा के यहाँ ले चले।
इसकी उत्तरी सीमा हिमालय पर्वत से लगे नेपाल, उत्तर पश्चिम में उत्तराखंड व हिमाचल प्रदेश राज्यों की सीमाओं को छूती है। पश्चिमी और दक्षिणी पश्चिमी सीमा पर हरियाणा, दिल्ली और राजस्थान है तथा दक्षिण में मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ और पूर्वी सीमा बिहार व झारखंड से लगी हुई है। जिले इसमें है आगरा, अलीगढ़, एटा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, मथुरा, हाथरस, आजमगढ़, बलिया, मऊ, कौशाम्बी, फतेहपुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज, चित्रकूट, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, शाहजहाँपुर, फैज़ाबाद, अंबेडकर नगर, बहराइच, बाराबंकी, गोंडा, सुल्तानपुर, गोरखपुर, देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज, बांदा, हमीरपुर, जालौन, ललितपुर, महोबा, झांसी, कानपुर शहरी, कानपुर देहात, फर्रुखाबाद, इटावा, लखनऊ, हरदोई, लखीमपुर खीरी, रायबरेली, सीतापुर, उन्नाव, बुलंदशहर, मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, मुरादाबाद, बिजनौर, रामपुर, अमरोहा, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, वाराणसी, जौनपुर, चंदौली, गाज़ीपुर, संत रविदास नगर, मिर्ज़ापुर, सोनभद्र, बस्ती, बलरामपुर, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, बागपत, कन्नौज, औरैया, संत कबीर नगर, कासगंज, अमेठी, भीलनगर संभल, शामली, हापुड़। पुरातन काल में उत्तर प्रदेश मध्य देश के नाम से प्रसिद्ध था। ऋग्वेद के समय से कुछ संश्लिष्ट ऐतिहासिक वृत्तांत मिलता है। आर्यों ने सबसे पहले भारत में सप्त सिंधु या सात नदियों द्वारा सिंचित प्रदेश अविभाजित पंजाब में बस्तियाँ बनाई। वर्तमान उत्तर प्रदेश की सीमा लगभग यही है। ईसा मग, ईसा पूर्व मगध राज्य सर्वाधिक शक्तिशाली साम्राज्य था। मगध में क्रमशः हर्यक, शिशुनाग और नंदवंश का राज्य रहा। नंदवंश ने ईसा पूर्व तीन सौ तिरालीस से ईसा पूर्व तीन सौ इक्कीस तक राज्य किया। सिकंदर की वापसी के साथ ही साथ भारत में महान क्रांति हुई, जिसके फलस्वरूप नंद शासकों को ईसा से 323 वर्ष पूर्व शासन की बागडोर चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य को देनी पड़ी। चंद्रगुप्त पिप्पलीवन के क्षत्रिय कुल मौर्य का वंशज था।
वर्तमान उत्तर प्रदेश का पूरा क्षेत्र चंद्रगुप्त मौर्य, उसके पुत्र बिंदुसार और पोते अशोक के शासनकाल में सुख और शांति का अनुभव करता रहा। ईसा पूर्व 232 में अशोक की मृत्यु होते ही मगध राज्य का ह्रास प्रारंभ हो गया। इसी बीच मगध में शुंग वंश के स्थान पर कण्व वंश की स्थापना हुई। कुणान कुषाण राजा राजवंश की स्थापना कुजूल कदफिसेस प्रथम ने की थी। ईसा बाद चौथी सदी चौथी सदी में गुप्त वंश का प्रादुर्भाव होने पर भारत में राजनीतिक एकता फिर स्थापित हुई। आठवीं सदी के प्रथम चतुर्थांश में यशोवर्मन ने कन्नौज में अपना आधिपत्य जमा लिया था। उसने लगभग पूरे भारत को जीत लिया। सन 1206 में कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली के सिंहासन पर बैठा और तभी से गुलाम वंश का प्रारंभ हुआ। गुलाम वंश के राजाओं और उसके बाद खिलजियों तथा तुगलक वंश के बादशाहों ने धीरे धीरे दिल्ली सल्तनत की सीमा बढ़ाई। वर्तमान उत्तर प्रदेश का क्षेत्र लगभग प्रारंभ से ही इन लोगों के साम्राज्य का अंग रहा। तैमूर के हमले ने तुगलक वंश का शासन समाप्त कर दिया। मुगल शासनकाल, बाबर ने पानीपत की लड़ाई में सन 1526 में लोदियों के अंतिम बादशाह इब्राहिम लोदी को परास्त कर आगरा पर अधिकार कर लिया। बाबर ने मुगल साम्राज्य की नींव रखी। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और उसके बाद अवध के नवाबों और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच अच्छे संबंध नहीं थे। सन अठारह के विद्रोह में जो राष्ट्र की आज़ादी के लिए लड़ा गया प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, वर्तमान उत्तर प्रदेश के लोगों ने शानदार भूमिका अदा की। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, अवध की बेगम हजरत महल, बख्त खां, नाना साहब, मौलवी अहमदुल्लाह शाह, राणा बेनी माधव सिंह, अजीमुल्ला खां तथा अन्य अनेक राष्ट्रभक्तों ने उक्त ऐतिहासिक संघर्ष में जिस कर्तव्य निष्ठा का परिचय दिया, उससे वे अमर हो गए। दर्शनीय स्थल व मेले युगों की प्राचीन परंपरा के इस देश में बहुत से ऐसे स्थान हैं जिनका धार्मिक महत्व है। बहुत से ऐसे स्थल भी हैं जहाँ तीर्थ नहीं कहा जा सकता, लेकिन ऐतिहासिक और पर्यटन की दृष्टि से उनका बड़ा महत्व है। उनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। प्रयागराज, पूर्व नाम इलाहाबाद। प्रयागराज भारत का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। प्रायः सभी धार्मिक ग्रंथों में प्रयाग का उल्लेख मिलता है। यहाँ हर बारहवें वर्ष कुंभ और छठे वर्ष अर्ध कुंभ मेला लगता है। अयोध्या नगरी भारत की सप्त महापुरियों में से एक है। इस नगरी को भगवान श्री राम का जन्म स्थान होने का गौरव प्राप्त है। काशी या वाराणसी, यह भारत के ही नहीं बल्कि संसार के प्राचीनतम प्राचीनतम नगरों में से एक है। यह नाम वरुणा और अस्सी दो नदियों से मिलकर बना है। सारनाथ जिला वाराणसी। सारनाथ बौद्ध तीर्थों में बड़ा महत्वपूर्ण स्थान रखता है।
सारनाथ में ही गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। देवबंद मुजफ्फरनगर से 24 किलोमीटर दूर देवबंद रेलवे स्टेशन है। यहाँ दुर्गा जी का मंदिर है। मंदिर के समीप देवी कुंड सरोवर है। शाकंभरी देवी, यह मंदिर सहारनपुर से इकतालीस दशमलव छः किलोमीटर दूर है। गढ़ मुक्तेश्वर मेरठ से बयालीस किलोमीटर दूर गंगा के दाहिने तट पर स्थित गढ़ मुक्तेश्वर प्राचीन काल में हस्तिनापुर नगर का एक मोहल्ला था। कौशाम्बी, यह बौद्ध तथा जैनों का प्रसिद्ध तीर्थ है। मथुरा सप्त महापुरियों में इसकी गणना है। इसका प्राचीन नाम भी मथुरा ही था। वृंदावन जिला मथुरा, वृंदावन मथुरा से 9.6 किलोमीटर पर स्थित है। गोवर्धन जिला मथुरा, गोवर्धन मैदान से 100 फुट की ऊंचाई पर स्थित है। बरसाना जिला मथुरा, बरसाना गोवर्धन से 24 किलोमीटर उत्तर कोसी आगरा दिल्ली सड़क पर उत्तर कोसी से 16 किलोमीटर दक्षिण में स्थित है। चित्रकूट, भानीपुर रेलवे लाइन द्वारा चित्रकूट लगभग 80 किलोमीटर दक्षिण पूर्व में स्थित है। ब्रह्मा, विष्णु और महेश के बाल अवतार की कथा वनवास के दौरान श्री राम महर्षि अत्रि सती अनुसुईया के अतिथि यहीं बने तथा यहीं से भरत जी श्री राम की चरण पादुकाएँ लेकर लौटे थे। फतेहपुर सीकरी जिला आगरा, आगरा से 40 किलोमीटर दूर स्थित इस स्थान में प्रसिद्ध संत शेख चली शेख सलीम चिश्ती का मकबरा है। यहाँ स्थित बुलंद दरवाज़ा पर्यटकों के आकर्षक का केंद्र है। लखनऊ, जनश्रुति है कि इस नगर को भगवान श्री राम के भाई लक्ष्मण ने बसाया था। इसका प्राचीन नाम लक्ष्मणपुरी था। यहाँ एक पुराना टीला है जो लक्ष्मण टीला के नाम से प्रसिद्ध है। लखनऊ को सबसे अधिक प्रसिद्धि नवाबों के समय मिली। आसफुद्दौला ने रूमी दरवाज़ा और इमाम बाड़ा बनवाया। आसफी मस्जिद, दौलत खाना, रेजिडेंसी, बिम्बिया बिम्बियापुर कोठी और चौक का चौक बाजार का निर्माण भी आसफुद्दौला ने ही करवाया था। देवा शरीफ जिला बाराबंकी, बाराबंकी से लगभग 24 किलोमीटर दूर स्थित देवा में प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार है। बहराइच, यहाँ सैयद सालार मसूद गाजी की दरगाह है। यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। कन्नौज, इस नगर और इस जनपद का प्राचीन नाम कान्यकुब्ज था। जयचंद के किले के अवशेष, राजा जयचंद के किले के अवशेष एक दर्शनीय स्थल है। आइए कृषि के बारे में जानते हैं। कृषि के लिए भूमि एक अति आवश्यक किंतु सीमित संसाधन है। कृषि के अतिरिक्त अन्य उपयोगों हेतु भूमि की निरंतर बढ़ती मांग के कारण कृषि क्षेत्र का विस्तार किया जाना संभव प्रतीत नहीं होता है। उत्तर प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर में से कृषि योग्य क्षेत्रफल एक सौ चौंसठ दशमलव एक सात लाख हेक्टेयर है।
उत्तर प्रदेश के प्रमुख विश्वविद्यालय अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय लखनऊ, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी, छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय Kanpur, Central Institute of Higher Tibetan Studies Varanasi, Chaudhary Charan Singh विश्वविद्यालय Meerut, Chandrashekhar Azad University of Agriculture and Technology Kanpur, Dayal Bagh Educational Institute Agra, Deendayal Upadhyay Gorakhpur विश्वविद्यालय, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय Faizabad, Indian Institute of Technology Kanpur, Indian Veterinary Veterinary Research Institute Izzatnagar, Lucknow विश्वविद्यालय, एम जे पी रोहिलखंड विश्वविद्यालय Bareilly, Narendra Dev University of Agriculture and Technology Faizabad, Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth Varanasi, Purvanchal विश्वविद्यालय जौनपुर, रुड़की विश्वविद्यालय संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय Varanasi, Sanjay Gandhi Post Graduate Institute of Medical Sciences Lucknow. Uttar Pradesh के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ।